Hello everyone, welcome to my channel. मैं हूं अशफाक। तो स्वागत है आपको मेरे चैनल पे। और जैसे कि मैं आपके लिए तीन सेट प्रैक्टिस अपलोड कर दिया हूं और ये है वीडियो नंबर फोर है जो कि सेट प्रैक्टिस का है और पीटी पर आधारित है पूरा प्रश्न। और मुझे उम्मीद है, मुझे पता भी है कि जो ग्रेजुएशन से जो फॉर्म फिल किए हैं और जो इंटर से फॉर्म फिल किए हैं, तो इंटर वाले तो सिर्फ इसी के लिए हक है, वो वो तो सिर्फ अनुवादक सहायक ही भरे होंगे, लेकिन जो ग्रेजुएशन है वो दोनों भर दिए हैं। तो आपको दोनों की तैयारी करना है। तैयारी एक ही है, लेकिन सिर्फ मेंस के लिए जो आपका ग्रेजुएशन में जो मेंस होगा उसके लिए थोड़ा सा अलग से तैयारी करना पड़ेगा। मजमून निगार, खतूत निगारी, इस तरह से आपको सीखना पड़ेगा। तो फिलहाल पीटी में तो वो सब नहीं आएगा, ओके, यही सिर्फ रहेगा वाहिद जमा, जिद इजदाद, तज़कीर तानीस, मीनिंग, translation, जीके वगैरह ये सब रहेगा, ओके। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि आप बहुत लोग मेरे से नंबर मांग रहे थे, सर आपका व्हाट्सअप नंबर दिए, तो अगर मैं नंबर दे दूं तो फिर मैं खुद परेशान हो जाऊंगा, सारे लोग मेरे को मैसेज करने लगेंगे, कॉल करने लगेंगे। तो मैं आपसे बोलता हूं कि आप जो है टेलीग्राम नाम का एक ऐप डाउनलोड कीजिए, ओके, प्ले स्टोर से, और उसमें सर्च कीजिए Bihar Urdu anuvadak, ओके, और आप उसमें जुड़ जाइए। खास करके मैं गर्ल्स लोग को बोलना चाह रहा हूँ कि वो समझते हैं ये कि मेरा नंबर वायरल हो जाएगा। टेलीग्राम में किसी का नंबर शो नहीं करता है, सबसे पहली बात, ओके, किसी का नंबर शो नहीं करता है, ग्रुप में ऐड हो जाइएगा। और आप मेरे से बात करना चाहते हैं तो फिर ग्रुप में जा करके मेरे से पर्सनल चैटिंग कर सकते हैं। मेरे पास टाइम मिलेगा तो इंशाल्लाह मैं आपको मदद करूंगा। और ग्रुप में कभी कभी मैं भी कभी कभी आ जाता हूं। तो आइए बिना देर को स्टार्ट करते हैं। और एक बात और मैं बोलना चाहता हूं आपको कि आप लोग जैसे ये वीडियो देखते हैं तो लास्ट में आपने कितना सही बनाया है वो तो मेरे को कमेंट करते ही नहीं, आप लोग बताते नहीं कि नब्बे नंबर आया कि पंचानवे ना आया कि अस्सी आया कि सत्तर आया कि साठ आया। आपको जितना नंबर आया मेरे को लिख के बताइए वहाँ पे, ताकि मुझे लगे कि हाँ आप लोग पूरे वीडियो देख रहे हैं। और बहुत लोग बोलते हैं सर PDF PDF, भाई पहले तो इसको पढ़ तो लो, पहले इसको पहले पूरा बना तो लीजिए। और PDF से देखिए पढ़ाई वगैरह, PDF से पढ़ाई वगैरह नहीं होता है, ओके, PDF से पढ़ाई नहीं होगा, आप जान लीजिए। आप जब तक लिखने के लिए प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो पढ़ाई नहीं होने वाला, आपकी प्रिपरेशन अच्छी नहीं होगी। तो आप इसमें जो हार्ड क्वेश्चन है, यानी कि जो मीनिंग हो, जो translation है, जो जीके, उसको कॉपी पे नोट कीजिए ना, PDF की जरूरत अपने आप फिर PDF बन जाएगा। तो जब तक आप कलम उठाएंगे नहीं, बनाएंगे नहीं, तो मज़ा नहीं आएगा। मेरा ये सजेशन है, ओके। बाकी आप देखिए। तो चलिए पहले सवाल पढ़ते हैं। यहाँ पे क्या है, वाहिद जमा सुन्नत की जमा क्या है। हम लोग फास्ट पढ़ते जाएंगे, मैं फास्ट आंसर बताते जाऊंगा, आप वीडियो को पॉज कर लीजिएगा और आंसर अपने से सोच लीजिएगा क्या आंसर होने वाला है। आप अपने कॉपी में लिखते जाइएगा कितना सही बनाए, कितना गलत बताएं, आप लोग कितना गलत बनाए हैं, ओके। उसके बाद मुझे कमेंट कीजिएगा लास्ट में। देखिए ढाई मिनट ऐसी तरह हो गया। सुन्नत की जमा क्या है, तो देखिए सबसे पहले सुन्नत की जमा क्या है, ऑप्शन नंबर सी सुनन। फास्ट में बढ़ता हूँ। ज़ौजा, ज़ौजा की जमा क्या है, तो ज़ौजा की जमा है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि ज़ौजात। तीसरा सवाल देखिए, रैयत की जमा क्या है, तो रैयत की जमा है रियाया, ऑप्शन नंबर डी जो है करेक्ट है। चौथा सवाल देखिए, रुकन की जमा, रुकन की जमा क्या है, तो चौथा का जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी अरकान हो जाएगा, ओके।
और पांचवा सवाल देखें, अतिया, अतिया की जमा क्या है? तो अतिया की जमा है अताया, ऑप्शन नंबर फर्स्ट। तो आप इसको जब कॉपी में लिखेंगे, जिसकी उर्दू कमज़ोर है वो उसकी जो है इमला में भी दुरुस्त हो जाएगा। हर कोई इमला दुरुस्त नहीं लिखता, ओके, तो इसीलिए मैं आपको बता रहा हूँ। नेक्स्ट है सहाबा का वाहिद क्या है? ओके, वाहिद पूछ रहा है, ये ये जमा दिया हुआ वाहिद क्या है? तो इसका जो आंसर होगा सहाबी, सहाबी का जमा होता है सहाबा, तो सहाबी वाहिद हो गया, आंसर ए। ओके, सातवां सवाल है अनाकिब, अनाकिब का वाहिद क्या है? तो सात का जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी होगा अनकूब, अनकबूब। ओके, अनकबूब। नेक्स्ट आठवां सवाल है अताया का वाहिद क्या है? अताया का वाहिद क्या है? तो आठ का आंसर होगा एक होगा अतिया, अतिया की जमा है अताया। ओके, तो यहाँ पे दे रहा वाहिद। नेक्स्ट है करा कराइन, कराइन का वाहिद क्या है? तो ऑप्शन में इसका होगा सी होगा करीना, यहाँ पे बड़ी काफ से लिख दिया है, यहाँ पे बड़ी काफ से होना चाहिए कराइन। ओके, यहाँ पे छोटी काफ से लिखा गया तो बड़ी काफ से यहाँ होगा। दसवां सवाल देखें, सुनैन का वाहिद क्या है? तो दस का जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी जो है करेक्ट होगा। इस तरह से दस सवाल क्लियर होता है। अब ग्यारहवां सवाल आइए, फरजाना की ज़िद क्या है? अब ज़िद इजाद में आ गए हैं, तो फरजाना की ज़िद है दीवाना, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। आप वीडियो को पॉज कीजिए, या तो अगर आपके पास फास्ट माइंड है तो आप बना सकते हैं, लेकिन वीडियो पॉज कीजिए सोचने की जब बारी आए तो। इसरत की ज़िद क्या है? तो बारह का जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा असरत। तेरह नंबर सवाल है सालेह की ज़िद क्या है? सालेह की ज़िद है ताले, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। चौदह नंबर सवाल देखें, कबायर की ज़िद क्या है? तो कबायर की ज़िद आपको कबीर का सगीर, तो कबायर का सगायर। ओके, पंद्रह का सवाल देखिए, तौल की ज़िद क्या है? तो तौल की ज़िद हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी अर्ज़। ओके, पंद्रह सवाल क्लियर होते हुए मैं बहुत स्पीड से आगे बढ़ रहा हूँ ताकि वीडियो लंबा ना हो, आप बोरिंग महसूस ना करें। और आ, और आप जितना जल्दी टेस्ट दे सकते हैं वीडियो को पॉज कीजिए, आंसर देखिए क्या है और कॉपी में नोट कीजिए। जो सवाल इंपॉर्टेंट है उसको कॉपी में नोट कर लीजिए। ओके, कमियत, कमियत की ज़िद क्या है? तो इसका आंसर होगा सी कैफियत। सत्रह सवाल देखें, फरबा की ज़िद क्या है? तो जानते हैं बहुत ईजी सवाल है, फरबा का लागर, ये सब तो गलती नहीं होना चाहिए। वाहिद जमा में थोड़ा थोड़ा कभी कभी कन्फ्यूज़न हो जाता है। खंदा, खंदा की ज़िद क्या है? तो अट्ठारह का तो आंसर होगा गरिया, ऑप्शन नंबर डी। उन्नीस देखिए, कुर्ब, कुर्ब की ज़िद क्या है? तो उन्नीस का जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी होगा। और बीसवां सवाल है कस्बी की ज़िद क्या है? तो बीस का जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी होगा। ओके, वह बी। तो इस तरह से बीस सवाल आपका क्लियर हो गया।
फिर आपका है मुज़क्कर मुअन्नस, आपको पता है यही सिलेबस है एग्जाम में, उम्मीद तो है यही सिलेबस से आएगा, क्योंकि सिलेबस किताबों में जो सिलेबस दिया है यही इसी, इसी तरह का सिलेबस दिया हुआ है। और मैंने आपको पिछला वीडियो में बताया था कि ये किताब जो आया है आ, उसी किताब से मैं आपको बना रहा हूँ, क्योंकि बहुत लोग पास नहीं है। तो आप इसको जो यानी कि हार्ड वर्ड हो, हार्ड मीनिंग हो, हार्ड क्वेश्चन हो, हार्ड translation अलग अलग है, उसको आप कॉपी पे नोट कीजिए, आपको ये राय बहुत फ़ायदा करेगा, PDF से काफ़ी गुना फ़ायदा करेगा। ओके, PDF के चक्कर में मत पड़िए फिलहाल। मुंदरजा ज़ैल में मुज़क्कर कौन है? देखिए इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए तरन्नुम। तरन्नुम जो है मुज़क्कर है और ये सब देखिए मुअन्नस है। बाईसवां सवाल देखें, मुंदरजा ज़ैल में मुज़क्कर कौन है? फिर से बाईस का डी अब आंसर होगा नगमा। नगमा जो है मुज़क्कर है, ये सब क्या है मुअन्नस है, मौसीकी, नगमा सराई, धुन। तेईसवां सवाल देखें, मुंदरजा ज़ैल में मुअन्नस कौन है? अब मुअन्नस पूछा जा रहा है। ओके, तो यहाँ पे देखिए लफ्ज़, हरफ, जुमला, तो यहाँ इबारत जो है मुअन्नस होगा, ऑप्शन नंबर डी। चौबीसवां सवाल देखिए, मुंदरजा ज़ैल में से मुअन्नस कौन है? इसमें फिर मुअन्नस पूछा जा रहा है, तो चौबीस का आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। देखिए तहरीर, आपकी तहरीर अच्छी है और बोलते हैं यहाँ पे बी, जहाँ यहाँ पे सही होगा आंसर। पच्चीसवां सवाल देखिए, मुंदरजा ज़ैल में मुज़क्कर को निशान दही निशान जद कीजिए, यानी कि मुज़क्कर बताइए। ओके, तो पच्चीस का जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी होगा खुतबा। छब्बीसवां सवाल देखिए जी, मुंदरजा ज़ैल में मुअन्नस बताएं। ओके, मुअन्नस बताने के लिए बोला जा रहा है, मुअन्नस कौन है? तो छब्बीस का जो यहाँ पे आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, मेरी नमाज कज़ा हो गई, इस तरह बोलते हैं, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। सत्ताईसवां सवाल देखिए, मुंदरजा ज़ैल में मुज़क्कर बताना है, तो सत्ताईस का जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी घड़ी। ओके, घड़ी जो वॉच, ये घड़ी है। अट्ठाईसवां सवाल देखिए, मुंदरजा ज़ैल में मुज़क्कर की वजाहत कीजिए, यानी कि मुज़क्कर कौन, ये चुनना है। मुज़क्कर अदालत तो मुअन्नस है, अदलिया भी मुअन्नस मुअन्नस है, तरन्नुम नहीं तरमीम मुअन्नस है, तो यहाँ पे कानून जो है हिंदुस्तान का कानून बोलते हैं, तो ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट होगा। उनतीस सवाल देखें, मुंदरजा ज़ैल में मुअन्नस की नेम नईन कीजिए, यानी कि मुअन्नस की पहचान कीजिए, सब अलग अलग वर्ड टाइप से सवाल पूछा हुआ है, तो उनतीस का जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट तरतीब जो है मुअन्नस है। तीसरा सवाल है, मुंदरजा ज़ैल में मुअन्नस कौन है? तो तीस का जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, फिल्म मुअन्नस है। बाकी ये कर्ज, कलम, किरदार, ये जो है मुज़क्कर है। कलम के बारे में कन्फ्यूजन मत होइए, ये उर्दू में उर्दू में मुअन्नस है, सॉरी मुज़क्कर है, कलम उर्दू में मुज़क्कर है और हिंदी में मुअन्नस है। जब हिंदी में सवाल आएगा तो मुअन्नस टिक लगाएंगे। अब आइए इकतीस नंबर सवाल, अब आपका यहाँ पे हो गया है मीनिंग का, उर्दू से हिंदी मीनिंग। ओके, तो इकतीस नंबर सवाल देखें, तखरीब, तखरीब के मतलब क्या होगा? तो तखरीब के यहाँ पे मतलब होगा विध्वंस, ऑप्शन नंबर सी होगा। तामीर, तामीर का मतलब जानते हैं निर्माण होता है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। तैंतीस, माहिर तालीम, माहिर तालीम, तो इसका जो आंसर होगा शिक्षाविद, ऑप्शन नंबर सी सही होगा। ओके, निसाब तालीम, चौंतीस का देखिए ऑप्शन क्या होगा, तो इसका चौंतीस का जो आंसर होगा option number B. I think मैं इसका एक अलग से वीडियो भी बनाया था, आप लोग अगर देखेंगे तो, तो नंबर तो फाड़ देंगे। कद्र, कद्र का यहाँ पे आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी मूल्य। ओके, पैंतीस का डी। छत्तीस नंबर सवाल देखें, इस्तेहसाल, इस्तेहसाल छत्तीस का आंसर होगा इस्तेहसाल का यहाँ पे शोषण करेंगे। ओके सॉरी इकतालीस नंबर है, अच्छा अच्छा ओ मैं पैंतीस के बाद छत्तीस इधर आता है, सॉरी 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 मिस्टेक हो गया। चलिए यहाँ पे देखिए उसको भी जाएंगे वहाँ पे मुलहिक मुलहक यहाँ पे दिया छत्तीस का, तो छत्तीस का यहाँ पे आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। सैंतीस सवाल देखिए फॉर्म, फॉर्म तो सैंतीस का फॉर्म दिया हुआ, फार्म को बोलते हैं प्रपत्र बोलते हैं, ऑप्शन नंबर डी। जमहूरी, ये तो हर कोई बताएंगे, तो अड़तीस का जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर देखिए जमहूरी <laughs> ऑप्शन सी होगा। जनतांत्रिक भी होता है, लोकतांत्रिक दोनों होता है इसका मतलब, तो ऑप्शन सी हमारा करेक्ट होगा इनमें से दोनों। तवक्को दिया हुआ है, ओके, तो उनचालीस का जो आंसर होगा अपेक्षा, उपेक्षा नहीं करेंगे, अपेक्षा, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। चालीस नंबर देखें प्रेस कॉन्फ्रेंस, प्रेस कॉन्फ्रेंस यानी कि संवाददाता सम्मेलन, कॉन्फ्रेंस में क्या होता है, सम्मेलन होता है, यहाँ पे ऑप्शन बी यहाँ पे सही होगा। ओके, संवाददाता सम्मेलन। अब आइए इकतालीस जो मैं पिछले बार पढ़ रहा था, इस्तेहसाल, इस्तेहसाल पढ़ते आ रहे बहुत दिन से, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी शोषण बोलते हैं। खदशा, ये भी बहुत दिन से पढ़ते आ रहे हैं, मीनिंग भी देखते आ रहे हैं, मीनिंग का भी वीडियो मैं अलग से बनाया था। खदशा को बोलते हैं आशंका, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट यहाँ पे है। तैंतालीस सवाल देखिए काबिल एतबार, एतबार विश्वास होता है, काबिल एतबार, तो तैंतालीस का आंसर होगा विश्वसनीय, जिसमें काबिल लग जाएगा ना उसमें नीय जोड़ देंगे, काबिल विश्वसनीय। तवस्सुत यानी कि इसके माध्यम से, इसके तवस्सुत से, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट यहाँ पे है। पैंतालीस सवाल देखिए मशकूक, मशकूक का जो यहाँ पे आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी होगा, संदिग्ध। ओके, दस मिनट हो चुका है, ग्यारह मिनट, फटाफट आगे बढ़ लेते हैं। तशवीशनाक, तशवीशनाक का हिंदी क्या होगा, तो यहाँ पे छियालीस का जो आंसर होगा चिंताजनक, ऑप्शन डी जो है करेक्ट है। सैंतालीस सवाल देखिए अफसोसनाक, तशवीशनाक में चिंताजनक था, अफसोसनाक, तो सैंतालीस का जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर दुखद बी। ओके, अड़तालीस सवाल देखिए पुरअसरार, तो अड़तालीस का जो यहाँ पे आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी रहस्यमय। आप लोग वीडियो पॉज कीजिए और पॉज करके आंसर बनाइए और तब वीडियो को चालू कीजिएगा, क्योंकि मैं तो बता रहा हूँ फास्ट है, अगर आपकी तरह मैं भी वेट करता रहूँ तो ये नब्बे मिनट का टाइम का सवाल है, अगर नब्बे मिनट में वीडियो बना दूँ तो ज़्यादा काफ़ी लंबा हो जाएगा, फिर कोई देखेगा नहीं सही से, इसलिए मैं सोच रहा हूँ तीस मिनट के अंदर ही वीडियो ख़त्म कर दूँ बना के। इंतहा पसंद, ओके, इंतहा पसंद यानी किसको बोलते हैं उग्रवादी, ये तो आतंकवादी भी बोलते हैं, ओके, आतंकवादी भी बोलते हैं, इंतहा उग्रवादी बोलते हैं, लेकिन यहाँ पे पहला ऑप्शन दिया होता है, यहाँ पे ऑप्शन बी मारेंगे, अगर दोनों रहता ना तो दोनों आंसर होता। ओके, इंस इंकशाफ, इंकशाफ को बोलते हैं खुलासा। ओके, ऑप्शन नंबर सी जो है करेक्ट होगा। अब यहाँ पे आइए, हिंदी दिया हुआ है, हिंदी से उर्दू मीनिंग बताना है आपको। जन क्रांति, जन क्रांति को बोलते हैं जी अवामी तहरीक, ऑप्शन नंबर फर्स्ट यहाँ पे सही है। बावन नंबर सवाल देखें, संवेदना, संवेदना को उर्दू में क्या बोलेंगे? तो बोलते एहसास बोलते हैं। अगर हसास रहता तो संवेदनशील बोलते हैं, लेकिन यहाँ पे संवेदना है तो एहसास। प्रस्ताव, ये तो बता लेंगे हर कोई, चूँकि अभी ऐसा मैटर भी है, हर कोई पता होगा। तजवीज़। प्रताड़ना, ये भी बहुत लोगों को पता होगा आई थिंक। चौवन का जो है आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। आप ग्रुप में ज्वाइन हो जाइए, वहाँ एक से एक बंदा वहाँ पे पहुँचा हुआ है <clears throat> और अच्छी जीके क्लास भी चल रही है वहाँ पे, यानी कि जो उन्हीं में से जो आप ही लोग में से जो ऐड हुए हैं उनमें से जीके क्लास हो रहा, सारा क्यूज होते रहता है। ट्वेंटी फोर में तो मैं कहता हूँ छः घंटा रुकता होगा, लेकिन और बाकी जो घंटा बच रहा है ना, अठारह घंटा लगभग लगभग में पचास ठो एवरेज सब ऑनलाइन रहता है, कुछ ना कुछ पूछते ही रहता है क्वेश्चन। कुछ कुछ है जो फालतू टाइम वेस्ट भी करते हैं उसमें, मैं उनका नाम नहीं लूँगा, लेकिन बहुत लोग हैं पढ़ने वाले, मैं उसको तारीफ़, मैं उसकी तारीफ़ भी करता हूँ। चलिए ठीक है, नेक्स्ट पचपन सवाल देखिए, उद्यमी, पचपन का आंसर होगा सनतकार सी। और यहाँ पे आता है छप्पन नंबर सवाल, शरण, शरण को क्या बोलते हैं? तो छप्पन का जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी पनाह। और आपके इलाके में अगर किताब आ गई है तो ले लीजिए, वो भी बेटर होगा। निराशाजनक, तो निराशाजनक का ऑप्शन बोलेंगे मायूस कौन, ऑप्शन नंबर डी। <clears throat> अंठावन सवाल देखिए, विनम्र, विनम्र को उर्दू में बोलते हैं मुतवाज़े, ऑप्शन नंबर डी। स्वाभाविक, स्वाभाविक का उर्दू क्या होगा? तो उनसठ का जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी होगा फितरी। आपदा, आपदा की उर्दू यहाँ पे क्या हो जाएगी? तो साठ का जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी आफ डी, आफत को बोलते हैं आपदा। ओके, अब यहाँ से आपका फिर से हिंदी का दिया हुआ मीनिंग, फिर यहाँ देखिए संयम दिया हुआ है, संयम तो इकसठ यहाँ पे है, इकसठ का यहाँ पे जो आंसर होगा जब्त करेंगे, यहाँ पे ऑप्शन नंबर जब्त। धैर्य जानते हैं तहम्मुल भी बोलते हैं यहाँ पे, लेकिन यहाँ पे जो आंसर यहाँ पे होगा सब्र, यहाँ पे दिया होगा ऑप्शन तो यहाँ पे दिया नहीं है, लेकिन सब्र यहाँ पे वही होता है मतलब दंडित, तो दंडित का यहाँ पे ऑप्शन होगा यहाँ पे सज़ा याफ्ता, यानी कि जिसको सज़ा दे दिया गया है। स्वीकारोक्ति, ओके, तो चौंसठ का यहाँ आंसर होगा कबूलनामा। ओके, स्वीकारोक्ति जैसे कुछ बना हो सर्टिफिकेट, उसमें स्वीकारोक्ति साइन वगैरह किया हुआ है, उसी को बोलते हैं स्वीकार स्वीकारोक्ति। अनुच्छेद, तो ये तो हर कोई बताएंगे, मेरे ख्याल से ये क्वेश्चन किसी से गलत नहीं होना चाहिए। दफ़ा को बोलते हैं अनुच्छेद, आर्टिकल भी लिखते हैं। ओके, तो यहाँ पे तो आर्टिकल नहीं था, लेकिन यहाँ पे दफ़ा होगा। संज्ञान, संज्ञान दिया हुआ सिक्सटी सिक्स तक संज्ञान के यहाँ पे ऑप्शन देखें, अर्जदास यहाँ पे सही होगा। ओके, असमर्थ, आपका टाइमिंग जो लगेगा translation में थोड़ा सा टाइम लगेगा। असमर्थ को क्या बोलेंगे? असमर्थ को माजूर बोलेंगे, माजूर मजबूर भी होता है जी यहाँ पे, ठीक है। तो असमर्थ उसी को बोलते हैं जो माजूर होता है, जो अपाहिज होता है, असमर्थ हो या मजबूर भी यहाँ पे टिक लगा सकते हैं, लेकिन यहाँ पे आ, बेटर बेटर यहाँ पे बी होना चाहिए, मजबूर, असमर्थ हो, मजबूर हूँ मैं, है ना। ओके, अड़सठ का देखिए, सिक्सटी एट का, तो यहाँ पे ऑप्शन सी हो गया, ध्वनि को सौत बोलते हैं। चित्रण, कुछ कुछ सवाल है जो थोड़ा से आंसर भी इसका उल्टा पुल्टा दिया हुआ है। चित्रण कन्फ्यूजन टाइप का किया हुआ है। चित्रण को हम बोलते हैं मन, मंजर कुशी, नहीं नहीं मंजर कुशी नहीं बोलेंगे, गलत यहाँ पे दिया हुआ है। चित्रण को बोलते हैं तस्वीर कुशी, ओके, तस्वीर कोई चीज़ चित्र, तस्वीर मतलब क्या होता है, चित्र होता है, तो तस्वीर कुशी होगा, ओके, मंजर कुशी, मंजर कुशी का मतलब हो जाएगा दृश्यम हो जाएगा, दृश्य, तस्वीर कुशी का मतलब होगा चित्रम, यानी कि ऑप्शन बी यहाँ पे सही होगा। ओके, सत्तर देखिए तापमान, तो तापमान को जानते हैं दर्जा हरारत बोलते हैं, यानी कि ऑप्शन यहाँ पे ए करेक्ट होगा। तो इस तरह से सत्तर क्वेश्चन जो है बहुत जल्दी पंद्रह से सोलह मिनट में कंप्लीट कर दिया हूँ। अब आपका ये है translation. तो सबसे पहले वीडियो के यहाँ पे पॉज कीजिए आप और इसको, इसकी जो उर्दू लिखी हुई वो पढ़िए और फिर आंसर दीजिए। मैं तो अभी तुरंत बता दूंगा। बदउनवान अफसरान के खिलाफ कार्रवाई ज़रूरी है। आप वीडियो पॉज कीजिए, आंसर सोचिए, तब वीडियो को चालू कीजिएगा, तब मज़ा आएगा ना आपको। तो यहाँ पे जो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। भ्रष्टाचार अपराधियों के विरुद्ध कार्रवाई आवश्यक है। देखिए कार्रवाई यहाँ पे गलत लिखा हुआ है, यहाँ पे सही लिखा हुआ है, इसलिए यहाँ पे जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी होगा। बहत्तर सवाल देखें, मैंने आपको पेशगी इतला दे दी थी। तो सेम उसी तरह से करेंगे, वीडियो को पॉज कीजिएगा, आंसर दीजिएगा। आप सोचिएगा पहले इसका आंसर क्या होगा। अगर आपको नहीं है तो ये कॉपी में नोट कीजिए आप, समझे। तो बहत्तर का जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी होगा, मैंने आपको अग्रिम सूचना दे दी थी। तिहत्तर सवाल देखिए, पटना सियासी तहरीकों का मरकज़ रहा है। सियासी तहरीकों का मरकज़ रहा है, तो तिहत्तर का होगा पटना राजनीतिक आंदोलन का केंद्र रहा है। और यहाँ लेकिन यहाँ पे आंदोलन है ना, सियासी है, तहरीकों है, तो, तो यहाँ पे आपका आंसर यहाँ पे हो जाएगा। लेकिन ऑप्शन के हिसाब से देखा जाए तो यही सी होगा, क्योंकि यहाँ आंदोलन होना चाहिए था। अगर इसमें हम जाते हैं तो देखिए राजनीतिज्ञ लिखा हुआ है, राजनीतिज्ञ होता है सियासतदान होता है, ओके। तो यहाँ पे सियासी लिया हुआ ना, राजनीतिक, तो ऑप्शन के हिसाब से सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। आंदोलन यहाँ पे इनको लिखना चाहिए था, ओके, ऑप्शन सी। कुछ कुछ किताब में टाइपिंग भी मिस्टेक है। अमन पसंद लोग जंग के हक में नहीं होते हैं, तो चौहत्तर के जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी होगा, शांतिप्रिय लोग युद्ध के पक्ष में नहीं होते हैं। पचहत्तर नंबर सवाल देखिए, आज मुल्क तशवीशनाक दौर से गुजर रहा है। तशवीशनाक का भी मीनिंग याद कर रहे थे, तो पचहत्तर का जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, आज देश चिंताजनक काल से गुजर रहा है।
पचहत्तर क्वेश्चन कंप्लीटेड। और अब आइए छिहत्तर की तरफ जाते हैं आपको लेके। इक्तिसादी पाबंदियों से मेयार ज़िंदगी मुतासिर हुए, इक्तिसादी, अच्छा तो यहाँ पे छिहत्तर का जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी होगा, आर्थिक प्रतिबंधियों प्रतिबंधों से जीवन स्तर प्रभावित होता है। ऑप्शन यहाँ पे बी जो है करेक्ट हो जाएगा। सतहत्तर सवाल देखिए, जुल्म के के रुझान पर तनकीद होनी चाहिए। तो सतहत्तर के आंसर होगा, रुझान की बोलते हैं, रुझान की उर्दू हिंदी होती है प्रवृत्ति। तो अगर आपको मीनिंग याद है तो आराम से translation में जो ऑप्शन वाइज जो translation है वो तो बहुत सहूलत करती है आपको, अगर मीनिंग आपको याद है तो उसी छाट लीजिएगा। तजारत में तरक्की की लामहदूद मौक़े हैं। अठहत्तर के यहाँ पे आंसर होगा ऑप्शन नंबर व्यापक में व्यापार में विकास के असीम अवसर है। अब देखिए विकास होता है तरक्की का, यहाँ पे कहीं पे विकास नहीं लिखा हुआ है, ऑप्शन यहाँ पे फर्स्ट सही हो जाएगा। तो इस तरह से अगर आप मीनिंग याद करते हैं तो आपको बहुत बेटर होगा। और इसमें जितना भी नया नया मीनिंग आ रहा है कोशिश कीजिए कि आप सबको कॉपी में नोट कीजिए। अब इसका कहाँ से PDF लाइएगा आप, अब तो सारा का मीनिंग तो नोट करना पड़ेगा। जो जारहाना कौम है, नफरत नफरत है, ओके, जारहाना कौम परस्ती है, तो इस तरह से मीनिंग आपको कॉपी में अलग अलग नोट करना पड़ेगा। सिक्स सेवेंटी नाइन का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, उग्र राष्ट्रवाद बोलते हैं इसको, घृणा की जननी है, उग्र राष्ट्रवाद घृणा की जननी है। जारहाना कौम परस्ती का मतलब उग्र राष्ट्रवाद। इंतखाब के नताइज खिलाफ तवक्को सामने आए हैं, तो अस्सी का यहाँ पे जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी होगा, चुनाव परिणाम अपेक्षा के विरुद्ध आए हैं। तवक्को का इंग्लिश अभी बताए थे मीनिंग अपेक्षा होता है, तो इस तरह से आपको फ़ायदा करने वाला है। अब आपका इक्यासी नंबर सवाल आ गया है। यहाँ देखिए सरकारी कर्मचारी अपने अपने कार्यों के प्रति उत्तरदायी है, तो हिंदी से उर्दू करना है। तो यहाँ पे आप फिर वीडियो को सारे जितना translation बना रहे हैं सभी को वीडियो पॉज करके आंसर दीजिएगा, जरूर ईमानदारी से दीजिएगा, ओके। तो इक्यासी का जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी होगा, सरकारी मुलाजिम अपने जिम्मे जिम्मेदारियों के तय जवाबदेह है, ओके। जिसके पास किताब है तो वो तो ठीक है बना लेंगे, लेकिन जिसके पास नहीं है वो वीडियो देखें। आ, मेरा काम है कि आपको हेल्प करना, ओके, और कोई बात नहीं है। देश से पोलियो का उन्मूलन अपने आप ही बड़ी उपलब्धि है। तो यहाँ पे देखिए बिरासी का जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे देखिए बी होगा, मुल्क से पोलियो का इंसदाद अपने आप में बड़ी हुसलिया हुसूलियाबी है, प्राप्ति का उपलब्धि का हुसूलियाबी होता है, ओके। यहाँ पे हुसूलियाबी करेंगे, दस्तियाब नहीं करेंगे। खात्मा तो होता है उन्मूलन का, लेकिन इंसदाद भी मतलब इंसदाद का मतलब भी होता है खात्मा। यहाँ पे अगर एक देते इख्तिताम तो ये मैटर सेट नहीं, सेंटेंस सेट नहीं करता, तो ऑप्शन यहाँ पे बी सही होगा। जो सेंटेंस सेट करेगा, सेंटेंस के सूटेबल जो हो वर्ड होगा उसी को फिर यहाँ पे आंसर सही करेंगे। यहाँ पे इस गैर सरकारी संगठन की गतिविधियों की जांच कर चल रही है, तो तिरासी का जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। इस गैर सरकारी तंजीमों की सरगर्मियों की जांच चल रही है। आप चाहे तो इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर आराम से बाद में फिर आप इसको नोट कर लीजिएगा, ओके।
यह एक प्रशासनीय निर्णय है। तो ये तो सबसे इजी सवाल है, translation में सबसे इजी सवाल मुझे यही लगता होगा। ये एक इंतज़ामी फ़ैसला है, हर कोई इसको बना लेंगे। पचासी नंबर सवाल देखिए, आपकी ओर से सकारात्मक हल की प्रतीक्षा है। ये भी इजी से सवाल है। आपकी जानिब से मुस्बत पहल का इंतज़ार है, प्रतीक्षा का मतलब इंतज़ार होता है या ओके। फिर यहाँ पे देखिए मुस्बत लिख दिया, सकारात्मक होता तो है, लेकिन यहाँ पे देखिए उम्मीद लिख दिया, तवक्को, तवक्को में से होता है, लेकिन यहाँ पे इंतज़ार ज़्यादा बेटर होगा। आपकी जानिब से मुस्बत पहल की का इंतज़ार है। पचासी सवाल कंप्लीट हो गया। अब आइए अब छियासी सवाल है, इस आलेख में सार्थक विश्लेषण किया गया है। तो छियासी का जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। इस मुकाल मुकाला में बामानी तजज़िया किया गया है। सतासी सवाल देखिए, आवेदक के पूर्व आचरण की जांच की गई। तो सतासी का जो यहाँ पर आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। दरखास्त दहिंदा के साबका किरदार की जांच की गई, ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी जो है करेक्ट हो जाएगा। ओके, अट्ठासी नंबर सवाल देखिए, सरकार ने भ्रष्टाचार उन्मूलन अभियान शुरू किया है। तो अट्ठासी का आंसर एक, एक हो जाएगा। हुकूमत ने इंसदाद बदउनवानी मुहिम शुरू की है। तो कहीं कहीं किताब में जो आंसर की है, कहीं कहीं आंसर में जो दिया हुआ है बुक गाइड में आंसर, उसमें आंसर भी बहुत सा क्वेश्चन में गलत है, तो आप चाहें तो इससे भी सुधार कर सकते हैं। देखिए नेक्स्ट है, अल्पसंख्यकों के साथ तुष्टिकरण की बात कही जाती है। तो नवासी का जो है आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, अकलियतों के साथ नवाजिश बेजा की जाती है। ऑप्शन यहाँ पे डी जो है करेक्ट हो जाएगा। नब्बे नंबर सवाल देखें, इस प्रस्ताव को उच्च स्तर पर अनुमोदन मिल सक चुका है। ओके, तो यहाँ पे नब्बे का जो आंसर होगा, अनुमोदन का मतलब मंजूरी होता है। इस तजवीज़ को आला सतह पर मंजूरी मिल चुकी है। अब देखिए यहाँ पे सतह, आला सतह है, देखिए आल, आला सतह ही लिख दिया, ऐसे क्वेश्चन छट जाएगा। यहाँ पे मंजूरी होता है, तस्लीम यहाँ पे लिखा है, तो तस्लीम यहाँ पे नहीं चलेगा, कबूल नहीं है ना, यहाँ पे तौसीक लिखा हुआ है तो ये भी नहीं चलेगा। तो इस तरह से आपका यहाँ पे ऑप्शन यहाँ पे ए होगा। तो इस तरह से नब्बे क्वेश्चन कंप्लीट होता है और है इक्यानवे सवाल। तो ये है आपका जीके का सवाल है जो दस नंबर सवाल रहेगा। तो अगर आपके पास जीके की किताब है तो उसको भी पढ़िए। और ग्रुप में मैं देख रहा हूँ इधर एक दो हफ्ते से जीके का बहुत क्वेश्चन क्यूज हो रहा है, माशाल्लाह सब बड़े अच्छे अच्छे तैयारी करने वाले हैं जी। आप भी इस ग्रुप में ऐड हो जाइए, Bihar Urdu anuvadak टेलीग्राम पर सर्च कीजिए और उसमें ऐड हो जाएगा। और एक बात मैं आपको बोलना चाहता हूँ, मेरे अगर मुझे आप सपोर्ट करना चाहते हैं तो इस चैनल पर क्लास टेंथ के लिए भी प्रिपरेशन चल रहा है। तो अगर आपके कोई भाई होगा, बहन होगा, फ्रेंड का भाई को भी हो या पड़ोसी होगा, तो आप उसको इस चैनल पर जोड़िए ताकि उसको भी टेंथ क्लास का वीडियो का फ़ायदा हो। ओके, नेक्स्ट देखिए, सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है। तो ये तो अभी माहौल ऐसा चल भी रहा है, Ram Prasad Bismil, option B correct है।
उन्नीस सौ इक्यास, इक्यास, इक्कीस में पहली बार आज़ादी की आवाज़ बुलंद की थी किसने? तो बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, ये सवाल जानना बहुत ज़रूरी है अभी के दौर में, मौलाना हसरत मोहानी। ओके, तिरानवे सवाल देखिए, बिहार में दूरदर्शन सेंटर कायम हुआ, कब कायम हुआ? तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी, 1978 में दूरदर्शन सेंटर कायम हुआ बिहार में। चौरानवे सवाल देखिए, चावल की पैदावार में मुल्क में बिहार का मकाम क्या है? तो बिहार का मकाम जो यहाँ पे है ऑप्शन नंबर सी, पाँचवा सवाल है, पाँचवा नंबर पे है। ओके, देश में जो चावल जहाँ पैदा होती है बिहार पाँचवा नंबर पे है। पंचानवे देखिए, जूट की पैदावार में बिहार का मकाम क्या है? तो इसका मैं एक, जैसे कि पहला मकाम आपका है बंगाल में, क्योंकि बंगाल में जूट सबसे ज़्यादा होता है, तो दूसरा नंबर आ जाएगा आपका बिहार, बंगाल से लगा हुआ है, सटा हुआ बिहार, इसीलिए। अब नेक्स्ट है सवाल छियानवे नंबर, बिहार में रेलगाड़ी की शुरुआत हुई थी, कब हुई थी? तो छियानवे का जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, उन्नीस सौ अठारह सौ साठ से अठारह सौ बासठ के दरमियान, यहाँ पे, यहाँ पे ऑप्शन जो बी करेक्ट हो जाएगा। संतानवे नंबर सवाल देखिए, सुबह बिहार बंगाल से अलग कब हुआ? तो ये बहुत ईजी सवाल है, शुरू से पढ़ता रहे, जामिया रहनुमा में किताब में दिया हुआ भी सवाल है और सबको पता भी होगा। तो बिहार बंगाल से कब अलग हुआ? एक जुलाई, एक अप्रैल उन्नीस सौ बारह, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। नेक्स्ट है, यौम बिहार कब मनाया जाता है? तो ये तो बिहार वासियों बता दीजिए, इसका आंसर ऑप्शन बी होगा बाईस मार्च। बाईस मार्च को यौम बिहार और बाईस मार्च को जल दिवस भी मनाया जाता है। ओके, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, बिहार और उड़ीसा को अलग अलग रियासत का दर्जा कब हुआ? यानी कि बिहार से उड़ीसा अलग कब हुआ? 1936 में। तो यहाँ पे आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, एक अप्रैल 1936 में। सौ नंबर सवाल देखिए, बिहार से झारखंड कब अलग हुआ? तो ये भी बहुत अच्छा सवाल है, ऑप्शन यहाँ पे भी हो जाएगा पंद्रह नवंबर 2000। तो इस तरह से 100 क्वेश्चन कंप्लीट आपका होता है और यहाँ पे टाइम हो गया है 25 से 26 मिनट। तो मैं चाहता हूँ कि इस तरह से आप जो है तैयारी करते रहिए और इसके, इसमें जो हार्ड हार्ड सवाल है, यानी कि जो translation है, जो मीनिंग है, उसको आप कॉपी में लिखिए। अगर आपको बेहतर तैयारी करना है तो PDF के चक्कर में मत पड़िए, आप कॉपी में नोट कीजिए, सबसे ज़्यादा बेहतर होगा। ओके, अब बेहतर होगा, इससे अच्छा तैयारी और नहीं हो पाएगा, क्योंकि PDF आज है तो कल नहीं, मोबाइल से पढ़ना बहुत इंपॉसिबल है। आप वीडियो देखिए, उसको नोट कीजिए, इससे बड़ा फ़ायदा नहीं हो सकता है। ओके, और आप टेलीग्राम में जुड़े रहिए, वहाँ से मैं आपको फ़ायदा देता रहूँगा। ओके, तो चलिए वीडियो को मैं यहीं पर लास्ट करता हूँ। अच्छा लगा है वीडियो तो लाइक कीजिएगा और अगर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको फ़ायदा भी मिलता रहेगा और अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिए, उसको भी फ़ायदा मिलेगा। तो चलिए मिलता हूँ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। That's all, thank you everyone, खुदा हाफिज़, बेस्ट ऑफ लक।